Hello friends, welcome to Asian Drama Station. इस video में मैं सल्यूट टू my youth का पार्ट 15 एक्सप्लेन करूंगी, तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। पिछले एपिसोड में हमने देखा था शू शानशान को जियाजे का पोस्ट कार्ड मिलता है एंड अब आगे उसमें लिखा होता है, यहाँ ताइवान में बहुत बारिश हो रही है, मैं मिल्क टी पी रहा हूँ, काश तुम भी मेरे साथ होती। ये देखकर शू शानशान समझ जाती है कि जियाजे भी उसे लाइक करता है, वो अपसेट हो जाती है। नेक्स्ट डे लान तियान लाइब्रेरी में होता है। उसके टेबल पर एक वॉच रखा हुआ होता है जो कि एक लड़की का होता है। वो वॉच के बहाने लान तियान से बात करने की कोशिश करती है। वो बोलती है, तुमने मेरा वॉच उठाकर रखा? लान तियान बोलता है, नहीं। वो लड़की बोलती है, क्लासमेट तुम्हारा नाम तो बता दो। वो बोलता है, मैंने तुम्हारा वॉच नहीं उठाया एंड अपना काम करने लगता है। लड़की बोलती है, अच्छा ठीक है, अपना नंबर ही दे दो, ये वॉच मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तुमने इसे संभाल कर रखा इसलिए मैं तुम्हें thank you बोलना चाहती हूँ। लान तियान उसे ज़्यादा भाव नहीं देता। तभी शू शानशान आकर बोलती है, तुमने thank you बोल दिया, इतना काफ़ी है, नंबर लेने की क्या ज़रूरत है। लड़की समझ जाती है कि बंदे की ऑलरेडी गर्लफ्रेंड है, वो वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद शू शानशान बोलती है, क्या चल रहा था ये? मासूम सा लान तियान उसे पूरी बात बताने लगता है। वो बोलता है, तुम जब यहाँ पर नहीं थी उसने अपना वॉच तुम्हारे सीट पर गिरा दिया था, देन उसने बोला कि मैंने उसका वॉच उठाकर रखा है इसलिए वो मुझे thank you बोलना चाहती है, बस इतना ही, मुझे तो उसका नाम भी नहीं पता। शू शानशान बोलती है, अभी नहीं पता, फ्यूचर में पता चल जाएगा। लान तियान उसे जेलस फील कराने के लिए बोलता है, क्या पता क्या होगा फ्यूचर में। शू शानशान बोलती है, क्या बोला तुमने? वो बोलता है, मैंने कहा कि मुझे फ्यूचर में भी उसका नाम जानने का कोई शौक नहीं है। वो बोलती है, ये हुई ना बात। नेक्स्ट हम एमिली को कैंटीन में देखते हैं। वो एक लड़के से टकरा जाती है जिस वजह से उसके कपड़े ख़राब हो जाते हैं। तभी टैंग चीनी उसे टिश्यूज़ देता है। वो थोड़ी शॉक्ड होती है बट फिर टिश्यू लेकर वाइप करने लगती है। टैंग चीनी बोलता है, इससे नहीं होगा, तुम जैकेट से कवर कर लो। वो बोलती है, नहीं टिश्यू काफ़ी है, बट टैंग चीनी उसकी बात नहीं सुनता एंड उसे जैकेट पहनाने लगता है। वो बोलती है, तुम्हारा जैकेट गंदा हो जाएगा। वो बोलता है, तो क्या हुआ, वॉश करने से ठीक हो जाएगा। मेमेली बेटर फील करती है एंड जैकेट को पहनने लगती है। वो भी उसे हेल्प करता है। वो जाने लगता है तभी मेमेली उसे झूठ बोलने के लिए सॉरी बोलती है एंड वो उसे माफ़ भी कर देता है। नेक्स्ट हम जियाजे को देखते हैं जो शू शानशान एंड लान तियान को आता देख चुप जाता है। शू शानशान पूछते है, मैं कैसी लग रही हूँ? वो कुछ नहीं बोलता एंड उसे एक क्लास में ले जाता है, देन उसे किस करता है। जियाजे भी उसी क्लास में होता है। शू शानशान एम्बेरस होती है एंड भाग जाती है। लान तियान जियाजे को लुक देता है। जियाजे बोलता है, मुझे सॉरी बोलना चाहिए क्या? फिर हम दोनों को एक क्लास में बैठे हुए देखते हैं। जियाजे उसे कुछ दिनों से अवॉइड कर रहा है, इसलिए लान तियान बोलता है, अजर हम दोनों एक साथ बड़े हुए हैं, अगर ऐसा ही चलता रहा तो लाइफ बहुत बोरिंग हो जाएगी। फिर वो लोग अपने बचपन को लेकर बातें करने लगते हैं। जियाजे बोलता है, अगर तुमने शू शानशान को अच्छे से नहीं रखा तो मैं उसे वापस ले लूँगा। लान तियान बोलता है, फिर तो तुम्हें कोई चांस ही नहीं मिलेगा। जियाजे बोलता है, I hope ऐसा ही हो। जाते जाते लान तियान बोलता है, अजर नेक्स्ट टाइम गेट टुगेदर के लिए बुलाओ तो फिर से कोई बहाना मत बनाना। जियाजे बोलता है, मैं सोचूंगा।
नेक्स्ट सीन में शो शानशान बैठकर बुक पढ़ रही होती है, तभी जियाजे आता है। वो पूछती है, तुम यहाँ पर? वो पूछता है, क्या मैं यहाँ पर बैठ सकता हूँ? शो शानशान हाँ बोलती है। वो उससे पूछता है, कुछ प्रॉब्लम है क्या? तुम मुझे देखते ही भागने लगती हो। शो शानशान बोलती है, अजय मुझे तुम्हारा पोस्ट कार्ड मिला। जियाजे बोलता है, पहुँचने में बहुत लेट हो गया ना? शो शानशान कुछ नहीं बोलती। देन वो बोलता है, हाई स्कूल में जो लव लेटर तुमने मुझे सेंड किया था, मुझे वो मिला था। शो शानशान बोलती है, अब बहुत लेट हो गया है। वो बोलता है, हाई स्कूल में मुझे लगता था कि तुम लानतियान को लाइक करती हो, बट जब मुझे तुम्हारा लव लेटर मिला मैं बहुत खुश हो गया था। इतना खुश कि मैं पूरी दुनिया को बताना चाहता था। उस दिन से मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैं हमेशा तुम्हें खुश रखने की कोशिश करूँगा। सुशांत बोलती है, अजय सॉरी। वो हंस हंस कर बात ज़रूर कर रहा था, बट वो अंदर से कम्प्लीटली टूट चुका था। उसे अफसोस होता है कि उसने वक्त रहते अपनी फीलिंग्स क्यों नहीं बताई। वो बोलता है, शो शानशान अगर मैं थोड़ा सा फास्ट होता तो एंडिंग थोड़ा डिफरेंट होता ना। शो शानशान को अनकंफर्टेबल फील करता देख वो सब पास्ट भूलकर मूव ऑन करने की बात करता है। इवनिंग में लान त्यान गिटार प्रैक्टिस कर रहा होता है। शो शानशान लिरिक्स लिखने की कोशिश करती है, बट उससे नहीं होता। उसे कोई न्यू आइडियाज़ आ ही नहीं रहे थे। उसे ऐसा फ्रस्ट्रेट होता देख लान त्यान उसे अपने पास बुलाता है एंड देन उसे किस करता है। वो बोलती है, तुमने किस क्यों किया? वो बोलता है, इंस्पिरेशन के लिए। वो बोलती है, कैसा इंस्पिरेशन? वो बोलता है, लिरिक्स लिखने के लिए इंस्पिरेशन। तुम भूल गई क्या स्कूल में तुम्हें ऐसे ही इंस्पिरेशन मिलते थे ना? शू शानशान को उनका फर्स्ट किस याद आता है। मेमेली तेंग चीनिया को उसका जैकेट रिटर्न करती है। वो रियलाइज़ करता है कि वो मेमेली को लाइक करने लगा है। लान त्यान एंड शू शानशान दोनों को म्यूजिक में अपना फ्यूचर बनाना होता है। सो वो लोग यूएस के famous music university Berklee university में अप्लाई करने का डिसाइड करते हैं एंड एक साथ मिलकर इसी गोल के लिए हार्डवर्क करना स्टार्ट कर देते हैं। शू शानशान अब्रॉड जाने की बात को लेकर थोड़ी नर्वस होती है। लान त्यान बोलता है, नर्वस क्यों हो रही हो, मैं रहूँगा ना तुम्हारे साथ। शू शानशान पूछती है, क्या तुम हमेशा मेरे साथ रहोगे? लान तियान बोलता है, हाँ हमेशा। शू शानशान मोटिवेटेड फील करती है एंड बोलती है, लान तियान हम यूएस ज़रूर जाएंगे। वहाँ ताओ यतिंग जाओलिन को लव कन्फेस करने का डिसाइड करती है। वो उनके लिए लव लेटर लिखती है। वो देने जाती है तभी वो जाओलिन को उनकी एक्स गर्लफ्रेंड के साथ देखती है, जिसका मतलब है कि वो लोगों का पैचअप हो गया है। ताओ यतिंग हट होती है। देखते देखते शू शानशान एंड लान तियान का बर्कली यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस एग्जाम हो जाता है एंड रिजल्ट भी आ जाता है। शू शानशान लान तियान का रिजल्ट ओपन करती है, उसे एडमिशन मिल जाता है। लान तियान बोलता है, तुम्हारा भी रिजल्ट सेम ही होगा। वो एक्साइटेड होकर रिजल्ट ओपन करता है। शू शानशान नर्वस होती है। रिजल्ट देखते ही उसके एक्सप्रेशंस चेंज हो जाते हैं। शू शानशान बोलती है, क्या हुआ, नहीं मिला ना मुझे एडमिशन? वो कुछ नहीं बोलता। शू शानशान रिजल्ट देखने लगती है, उसे एडमिशन नहीं मिला होता। वो स्ट्रांग रहने की पूरी कोशिश करती है। लान तियान बोलता है, मैं नहीं जाऊंगा। शू शानशान बोलती है, ऐसा मत बोलो, तुम भूल गए कि हमने इसके लिए कितना मेहनत किया है।
वो बोलता है, मैं अकेले नहीं जाना चाहता। वो बोलती है, अगर तुम मेरे वजह से अपना फ्यूचर बर्बाद करोगे तो पूरी लाइफ मुझे गिल्टी फील होगा। लानतियान बोलता है, ऐसा कुछ नहीं होगा। सुशांशन बोलती है, तुम इस बार चले जाओ, मैं नेक्स्ट ईयर आ जाऊंगी। लानतियान बोलता है, एक साल बहुत ज़्यादा होता है, हमने डिसाइड किया था ना कि हम अलग नहीं होंगे, नेक्स्ट ईयर हम फिर से एग्जाम देंगे एंड देन एक साथ यूएस जाएंगे। सुशांशन उसे और भी समझाने लगती है, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हुआ तो क्या हुआ, हम फिर भी एक साथ होंगे। बट वो नहीं समझता। सुशांशन बोलती है, लानतियान बस एक साल की बात है, तुम्हें हमारे रिलेशनशिप पर भरोसा नहीं है क्या? लानतियान कुछ नहीं बोलता। सुशांशन बोलती है, मैं तुम्हारे साथ अब्रॉड नहीं जा सकती, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह पाऊंगी, इस बात से मैं ऑलरेडी अपसेट हूँ, सो प्लीज़ तुम मुझे और बुरा फील कराना बंद करो। वो रोते रोते वहाँ से चली जाती है। लानतियान के बैंड को एक बड़े स्टेज पर गाने का मौका मिलता है। थैंक्स ने मेमेली को इनवाइट करता है एंड उसे लव कन्फेस करता है। मेमेली नर्वस हो जाती है एंड बिना कुछ बोले वहाँ से भाग जाती है। इवनिंग में लानतियान सुशांशन के लिए एक क्यूट सा ड्राइंग सेंड करता है। वो अपना गुस्सा भूल जाती है। लानतियान उसे कॉल करके नीचे बुलाता है। वो भागकर नीचे आती है। वो पूछता है, सुशांशन अभी भी गुस्सा हो क्या? सुशांशन बोलती है, नहीं, किसी लड़की का मूड ठीक करने के लिए ऐसी बचकानी हरकतें कौन करता है? लानतियान बोलता है, क्यों, तुम्हें ड्राइंग अच्छा नहीं लगा क्या? सुशांशन बोलते नहीं, मुझे अच्छा लगा। फिर लानतियान उसे हक करता है। सुशांशन बोलती है, लानतियान तुम जाओगे ना? वो कुछ नहीं बोलता। वो बोलती है, प्लीज़ जाओ, ये हमारा सपना था ना। लानतियान बोलता है, तुम नहीं जाओगी तो मैं भी नहीं जाऊंगा। सुशांशन बोलती है, मैं ज़रूर जाऊंगी, तुम्हें बस जाकर मेरा वेट करना है, मैं नेक्स्ट ईयर फिर से एग्ज़ाम दूंगी एंड मुझे एडमिशन ज़रूर मिलेगा, तुम्हें बस मेरा वेट करना है, समझे? लानतियान मान जाता है। सुशांशन को रोना आ रहा होता है, सो वो अपना मुंह छुपा लेती है एंड पूछती है, कब जा रहे हो? वो बोलता है, सुशांशन अगर तुम ऐसा करोगी तो मेरा जाने का थोड़ा भी मन नहीं करेगा। सुशांशन बोलती है, नहीं, तुम्हें जाना ही होगा। लानतियान हंसता है। वो बोलती है, तुम हंस क्यों रहे हो? लानतियान बोलता है, अगर तुम मुझसे दूर नहीं होना चाहती तो बोल दो, अभी भी टाइम है। सुशांशन बोलती है, कौन बोला कि मैं तुमसे दूर नहीं होना चाहती, मैं तो रोज़ रोज़ एक साथ रह रह के बोर हो गई हूँ, तुम्हारे जाने के बाद मैं अपनी सिंगल लाइफ एंजॉय करूँगी। लानतियान बोलता है, तुम्हारे आइज रेड क्यों हो गए हैं? सुशांशन बोलती है, वो कुछ चला गया होगा। लानतियान बोलता है, देखने दो। वो उसे किस करता है। सुशांशन बोलती है, पागल। फिर वो बोलती है, वहाँ जाने के बाद रोज़ मुझे कॉल करना एंड दूसरी गर्ल्स की तरफ देखना भी मत, मुझे भूल मत जाना, सुना तुमने? दोनों एक दूसरे से दूर नहीं जाना चाहते, बट क्या करे, जाना तो पड़ेगा ही। फिर लानतियान बोलता है, सुशांशन एक गुड न्यूज़ है। वो पूछती है, क्या? वो बोलता है, हमारे बैंड को एक बड़े म्यूजिकल इवेंट में गाने का इनविटेशन मिला है। सुशांशन का मूड थोड़ा अच्छा होता है। वो बोलती है, सच्ची लाइव परफॉर्मेंस होगा ना, और क्या मुझे वीआईपी सीट मिलेगा? लानतियान बोलता है, ऑफकोर्स। सुशांशन के बार बार फोर्स करने पर लानतियान अब्रॉड जाने के लिए मान तो जाता है, बट उसका जाने का थोड़ा सा भी मन नहीं होता। लानतियान अब्रॉड जाएगा या नहीं, ये हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा। अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, बाय।